दमश्कार, D20 सीरीज में आपका हर्दिक स्वागत है। दिवाली में इस मैचस से आपने ऐसे बहुत सारी दिये जलाये होंगे और घर आंगन को रोशन किया होगा। पर दिया जलाना या आग लगाना हमेशा से इतना आसान नहीं था। आपको पता ही होगा कि पुराने जमाने में लोग पत्थर अगड़के आग लगाते थे। पर आजकल केमिकल्स की मदद से आग लगाना बड़ा ही आसान हो गया है। तो आज हम कुछ ऐसे ही केमिकल्स रियक्शन से दिया जलाएंगे और आग के विज्ञान को समझेंगे। तो हमारे पहले प्रयोग में हम पोटैशियम परमैगनेट और ग्लिसरीन का यूज़ करके दिया जलाएंगे। एक टी स्पून पोटैशियम परमैगनेट में कुछ भूंदे ग्लिसरीन की डाल लेते हैं। थोड़े समय में ही यह केमिकल्स मिक्शर बड़े ही खुबसूरत तरीके से जल उठता है। हमारे इस दूसेर प्रयोग में हम पोटैशियम परमैगनेट, सल्फियोरिक आसिट, कॉटन और आइसोप्रोपैल आलकोहल का यूज़ करके दिया जलाएंगे। एक दिये में कॉटन बॉल को रखकर कुछ बून्दे आइसोप्रोपैल अलकोहल की डाल देते हैं जो की फ्यूल का काम करता है। एक छोटी सी प्लेट में चुटकी भर पोटैशियम परमैगनेट लेते हैं। ग्लास रॉड को H2SO4 में डुबो कर इसमें इस तरह पोटैशियम परमैगनेट को लपेट लेते हैं। और अब इस रॉड को कॉटन बॉल के ऊपर इस तरह दबाकर थोड़ा घिस दे तो देखिए कि जल उठता है। हमारे इस तीसरे प्रयोग में हम इस मैचिस की तीली का प्रयोग तो करेंगे पर बिना ही इसे घिसे हम इससे दिया जलाएंगे। एक कॉटन बॉल के ऊपर कुछ भूंदे आईसो प्रोपाइल अलकोहल की डाल कर इसके ऊपर मैच स्टिक हेड को पाउडर करके डाल देते हैं। इसमें कुछ भूंदे एस्टु एसो फोर की डालने पर यह देखिए यह तेजी से जल उता है। अब इन तीनों रियक्शन में ऐसा क्या हुआ कि आप जल उठी चलिए समझते हैं। किसी भी कार्बनिक बदारत को जलाने के लिए हमें तीन जीजों की ज़रुत होती है। ऑक्सिजन, इंधन और उश्मा। इन तीनों केमिकल रियक्शन में बहुत ही जादा मातरा में उश्मा उत्पन होती है। और ऑक्सिजन की त्वरित और जादा सप्लाई के लिए उक्सिडाइजिंग एजन्ट का उप्योग किया गया है। और यही ऑक्सिडाइजिंग एजन्ट फायर ट्रेकर्स और रॉकेट फ्यूल में भी इस्तमाल के जाते हैं। पहले प्रयोग में potassium permanganate oxidizing agent है जो कार्बनिक पतात glycerine को बहुत ही तेजी से oxidize कर देता है। और carbon dioxide और पानी का दुआ बनता है। इस chemical reaction में कुछी क्षणों में बहुत ही उश्मा उत्पन होती है और glycerine तेज लोग के साथ जल उठता है। और यह जो pink flame है यह potassium salt के वज़ा से आ रहा है। दूसरी reaction में भी potassium permanganate oxidizing agent है जो sulfuric acid के साथ react करके हरे रंग का manganese oxide बनाता है। जो कार्बरिक पदार यानि cotton और alcohol के संपर्ख में आते ही उसे तेजी से जला देता है। तीस्ते reaction में हमने देखा कि हमने match head को powder करके उसे cotton wool पे टाल दिया था। इस match head पे potassium chlorate chemical होता है जो कि बहुत ही strong oxidizing agent होता है। potassium chlorate sulfuric acid के साथ react करते ही रुई और alcohol को बहुत ही तीसी से oxidize कर देता है। इससे बहुत ही ज्यादा उर्ष्वा उत्पर्ण होती है और रुई और alcohol चलुकते है। इन सारे प्रयोगों को देखकर आप सोच रहे होंगे कि oxidizing agent की जरुवत क्यूं है जबकि atmosphere में तो oxygen है। जैसा कि हम जानते हैं कि आग के लिए हमें fuel के अलावा oxygen और sufficient high temperature की जरुवत पड़ती है। और यही तो चीजें हमारी oxidizing agent प्रदान करती है। एक, वो chemical reaction से इतनी heat प्रोड्यूस करती है कि वो high temperature को maintain रखें। और दूसरा reaction के आजफास जो oxygen की भारी कमी हो जाती है वहाँ पे यह oxygen प्रोड़ाइड करता है जो कि यह chemical reaction का by-production। तो अब आप शायद जानी गए होंगे कि दिया जलाना इतना आसान कैसे हो गया है। क्यूंकि हमने ऐसे chemical reactions कोज लिए हैं जिसमें उश्मा भी उत्पन हो रही है, oxygen भी प्रदान हो रहा है और fuel oxidize हो के जल पी रहा है। तो ऐसे ही कुछ chemical reactions हमारे मार्चिस में भी होते हैं। मैच बॉक्स पे friction के वज़र से red phosphorus, white phosphorus में बदल जाता है। जो एक बड़ा ही jewelential पतार्थ है। यह हवा में आते ही जल उठता है और potassium chlorate को decompose करके oxygen release करता है। जो बाकी पतार्थ को भी जलाए रखता है। और safety equipment जैसे safety goggles, lab coat और safety gloves पेन के ही करें। Happy Diwali, safety!